नमस्कर दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करता हूँ अच्छे होंगे मेरा नमस्ट अनौश कुमार उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है जी हाँ फ्रेंट्स इस वीडिए में बात करने वाला है RRB NTPCN GroupD के बारे में तो क्या है जानकरी सारी जानकरी आपको डेटेल मे एक इंफर्मेशन और फ्रेंट्स आप किसी भी एक्जाम्स की तियारी कर रहे है चारेल वे बैंकिंग एससी यहां तक इंडिया में होने वाले 580 से भी ज्यादा एक्जाम्स का अब 45,000 से भी ज्यादा मॉक्टेस लगा सकते हैं कैसे तो केवल और केवल सिंगल टेस्ट पास है इसको एक्चुल प्राइस है 499 लेकिन यह आपको पे करने की कोई आप सकता नहीं है आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सक्षन में आपको एक लिंक की पिंट किया हो मिलेगा उसलिए पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड है उमंग 10 इसको आप जैसे ह आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे यहां पर आपको अपडेट दिख जाएगा 16 अगस्त 2022 के डिट में नोटीस औरी एक्जाम फ़र टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ट ऑन 12 अगस्त 2022 इस लिंक पर जैसे हैं आप क्लिक करेंगा आपके सामने इस तरीके का नोटीस होगा यह आपके सामने वह ओफिसियल नोटीस अफ्रेंड गुपनेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्य आप रेलवेस रेल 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 रेकुप्मेंट बोर्ट सीन नमबर 1 2019 फार रेकुप्मेंट ऑफ एस न्टीपीस ग्रेजवेट एंड अंडर ग्रेजवेट पोस्ट नोटीस यानि कि यह जो नोटीस जारी किया गया है वो उन स्टुडेंट्स के लिए है जिनका 12 अगस्ट 2022 के सिफ्ट 1 का जो एक्जामनेशन वो कैंसिल कर दिया था गया था तो यह जो नोटीस है वो रेक्जामनेशन करवाने के रिगार्डिंग है ओके फ्रेंट्स को फस्ट पर्ण में यह क्या कहना चारा दो फस्ट सिफ्ट कंप्यूटर बेस टाइपिंग इस्किल टेस्ट अगेंस सीयन नंबर वन 2019 हेल्ड ओन अगस्ट 12 2022 वास कैंसल डियू टेक्निकल रिजन क्या था प्रेंड आप सब इस्टुडेंट्स को बहुत ज अगस्ट तो जैसा कि आप सब इस्टुडेंट्स को पता भेंड हम लोगों ने आपको पहला ही बता दिया था कि सैटरडे संडे को रेलवे ग्रूप D की कोई परिक्षा नहीं होगी तो 27 तारिक को सैटरडे है और 28 तारिक को आप लोग का संडे है तो 27 तारिक जिस दिन जो एक्जामेशन कैंसिल हुआ था उसको दुबारा से करवाय जा रहा है आगे कुछ जेनरल इस्ट्रक्षन से कि जो आप लोग का सिटी इंटिमेशन है वो आप लोग का जारी काप करवा दिया जाएगा तो नहीं सगस 2022 को करवा दिया जाएगा चार दिन पहले आप लोग जाएगे यहां पर आपको जो सकी रेल्वे का जो ओफिसेल ट्वीटर है वो यहां पर दिख जाएगा आपको ट्वीट्स बाई एडड़े अरवी कोल गाता तो यहां पर लोग को ट्वीट किया गया है अरवी एंटी पीसी के रिगार्डिंग जैसा कि आप सब इस्टुड इस्टुडेंट्स को दिया गया उसके बाद इस्टुडेंट्स से बाहर निकले अब प्राब्लम क्या हुआ कि आपको जैसा कि पता है कि एजामनेशन के अंदर जो इनिविगिलेटर होते हैं वह बहुत जदा हाइली क्वालिफाइड बिल्कुल भी नहीं होते हैं सकेंड स इस्टुडेंट्स में क्लियर लिखा गया था कि जो भी स्पेशल इस्टुडेंट्स दिया जाएगा इनिविगिलेटर आके द्वारा टाइपिंग के टाइम में उन स्पेशल इस्टुडेंट्स को फालो करना पड़ेगा वो इस्टुडेंट्स जब एक्जामनेशन देख करकार की कोई परसानी होती है तो सबसे पहले आपको किसको notice में देना है तो वो आपको इन्विगिलेटर को देना है इव दा इसू इस नोट स्वाट आस पो रेलवे रिपर जेंटीटीव जोड़ी आपका इसु रिजॉल्व रही होता है तो आपको जो से की रिल्वे कर रिपर्जेंटिटिव को कम्प्लेंड करनी है आगे क्या जगा जारा फ्रेंड हाइलाइटिंग दा इसू आफ्टर दा इजामिनेशन में नॉट हैल्प ये इजामिनेशन के बाद गर आप इसू को एन कंप्लाइ विध देम जितने भी स्टुटेंट्स 17 को परिक्षा देने के लिए जा रहा है सबी स्टुटेंट्स क्या करेंगे सबसे पहले जो आप लोग अपना अपना अड्मिन कार्ट करते हैं आप लोग जिद्गर मोबायल में रीड नहीं कर सकते हैं तो आप लोग पूरा page को मतलब कि जितना भी admin card का page है सारे के सारे page को print out करवाएंगे कंजूसी नहीं करेंगे आप लोगों ने इतना साल इंतजार किया है इसलिए instructions को पढ़ने में किसी परकार का कोई कंजूसी नहीं करेंगे और सारे के सारे instructions को ध्यान से पढ़ेंगे और उसको पूरा follow भी करेंगे जो कि आपको पता है कि बारिस का मौसम है इसलिए एक्जामने सेंटर आप लोग पहले पहुंच जाएंगे ताकि आप लोग सांती पूरवा परिछा दे सके दनबाद के मौसम की बात करते हैं तो दनबाद में भी बारिस का ही मौसम है हलाकि आज दिन पर बारिस नहीं हुई है लेकिन बारिस यहां पर कभी भी स्टार्ट हो जा रही है और धनबाद में जो भी student examination देने के लिए आने वाले हैं तो आपके रहने की विवस्ता वमांग स्टड़ी के द्वारा की गई है तो examination center के just opposite महीं हमारा office है तो आप वहाँ पर आएंगे इसलिए हम लोग आपको मिल जाएंगे और भी कुछ tweets किये गया है वो देख लेते हैं CNRC 1290 starting from 17-2022 All efforts goes to west for a few minutes be careful आपको जो सकी बिल्कुल इदम careful रहना है read correct center in time मतलब जो भी आपका center है समय से पहले आप लोग वहाँ reach कर जाएंगे carry original two identity cards including अधार आपको दो original identity card ले करके जाना है जिसमें आपका अधार एक must होना चाहिए बार बार मैं बता रहा हूँ अधार की टीम अधार का verification करती है उसका भी interview available है plus को अधार को आपको unlock कैसे करना है उसका भी वीडियो हम लोगों ने अपने अधार करके website पर जाकर कैसे check कर सकते हैं कि आपका अधार जो है वो lock है की unlock है lock है तो आपको उसको unlock भी कर सकते है या फिर आपका unlock है तो उसको lock करके दुबारा भी unlock कर सकते है charity के लिए candidates have lost eye cards to theft keep call letters and eye cards safely इसलिए चोरी के डर से बहुत सारी चोरी की cases होते रहती हैं इसलिए आप लोग का जो identity card होगा और जो आप लोग का admin card होगा उसको आप लोग संभाल के रखेंगे सभी students के लिए 3000 प्लस science के questions का best PDF प्रवाइड करवाई जा रहा है और numerical का भी best PDF प्रवाइड करवाई जा रहा है मारा WhatsApp नमबर है 9955-364944 इसको note down कर लिए इस WhatsApp पे आप हाई लिखते ही आपको एक link दे दिया जाएगा उसनी पे click करके आगे की परकिरिया को follow करके आप आसानी से PDF को प्राप्त कर सकते हैं और 17 तारीक को हम लोग ये साबित करके दिखा देंगे कि चितने भी science के questions पूछेगा है सारे के सारे इसी PDF से पूछेगा है एक भी question इस video से बाहर बिलकुल भी नहीं है मिलता है को next video में तब तक के लिए जाए हिन जाए भारत